तो लगतार इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, सिर्फ हिजबुल्ला यह हमले नहीं कर रहा है, बलकि इस बार चार तरफ से इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, यह हमले कहां कहां से हो रहे हैं, एक बार इस्रेल हमला करता है, फिर हिजबुल्ला की तरफ से हमला होता है, और आप तो चौत चौतरफा हमले हो रहे हैं, कौन-कौन इस हमले वे शामिल है, इसरेल किस तरह से इनका जवाब दे रहा है, बाचित करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़काई है, मयंक अब बताया जा रहा है कि सिर्फ हेजबुल्ला की तरफ से ही हमले नहीं हो रहे हैं, जो हमले पीछे से हमले हो रहे हैं, जो चौतरफा हमलों की बात कर रहे हैं, अगर उत्तर इसरेल पर लेवनन से हमले हो रहे हैं, तो अगर लेवनन वाला बॉर्डर देखे तो वहां से हमले हो रहे हैं, अगर आप सेंट्रल इसरेल की बात करें, तो गाजा से हमास अपने रहे हमले हो रहे ह अगर हम दक्षणी इसराइल की बात करें तो लाल सागर से हुती जो है वो उसने भी रॉकेट से इसरेल पर हमले शुरू कर दिये तो तीन तरफ तो यह हो गया और अगर उत्तर पूरी इसराइल के हम बात करें तो उत्तर पूरी इसराइल में सीरिया से हमले हो रहे हैं और सीर और दस थम्ले हो रहे हैं और निलू ऐसा कहा जा रहा है कि अभी देखिए गाजा से हमास ने जो है वो काफी सारे रॉकेट्स और ड्रोन से भी जो है इसराइल पर हमला किया है और इसी बीच में एक T90 मिजाइल है यह कहते हैं कि T90 मिजाइल जो है एंटी टैंक मिजाइल होती और इसका इस्तेमाल हमास ने किया है और इसको टैल अवीफ पर फायर किया गया और इसका एक वीडियो भी वगाईदा हमास ने रीलीस किया जिसके यह मिजाइल गिरती दिख रही है उसी तरह एक बड़ी करने वाली बात है कि जो पिछला हमला ही तरफ से हुआ ही ले हिज कि दो एर बेस को बहुत जबरतस नुकसान हुआ है इसराइल के उसमें एक एर बेस वो एर बेस है निलू जहां से फाइटर प्लेंस ने उडान भरी थी और फुवाज शुकर जो है हिजबुल्ला के जो कमांडर थे इनके उपर जब अटैक किया गया इनको जब निशाना बना कि तो बकायदा हीजबुल्ला ने इसरेइल के कई ठीकानों की रेकी की है और जो हम देख रहे थे कि कि काफी समय लगा एक प्लान तइयार हो रहा था था जुए फुआज शुक्र थे। विडियो गात शुक्र थे था जो बनाए रखना जवाब रखना जवाज टो जवाज़चर एक पूरे इलाके में एक समिकरण बनाइर रहना बहुत जरूरी था ऐसा नहों कि इस्राइल जो है उसको डॉमिनेट करने लगे इसलिए यह जवाब देना जरूरी था और हमने नसर अला हमने जो फुआज शुकर का जो है बदला ले लिया इस तरह का वीडियो जो है इसलिए बदला लेने की बात हिजबुल्ला हमास सभी की तरफ से की जा रही है लेकिन अग कि आगे इस्रेल पर वो रहाइशे राकों से किया जा रहा है उनका कहना है कि रहाइशे राकों में अस्फतार स्कूलों के पीछे चिफ कर यह सब को चो रहा है हम नहीं चाहते कि वहां के लोग मारे जाए लेकिन हम भी अपने आपको प्रोटक्ट करना चाहते हैं और कही न इस्राइल का ग्राउंड ऑपरेशन पिछले 24 गंटे में हुआ है एक तो गाजा में जो है वो इस्राइल की फोर्सेस ने बड़ा ऑपरेशन किया है और बताया जा रहा है कि वहां पे जो हमास ने सुरंगे बनाई हुई थी उसमें एक जो बंधक थे उनको चुड़ा भी ल की तरफ से पहले हिजबुला ने हमला की अरववार को देरा जिस तरह के हामले हुए फिर इस्रेल ने अपनी तरफ से पूरे दंखम के साथ हमला किया है अब इस्राइल की फोर्सेस ये कह रही है और सरकार ये कह रही है कि अगर हमें जरुवत पड़ी तो हम लेबनान के अं तो इसके पहले की सामने वाला दुश्मन हमला करें, इस्रेयल उसके उपर पहले से हमला कर देता है. तो देखिए यह जो हिजबुल्ला ने अटैक किया उसका जबर्दस पलटवार जो है वो इसराइल की तरफ से किया गया है. अब लेकिन देखना यह है कि अगले 24 गंटे में, क्या या 24 से 48 गंटे में क्या जो प्रॉक्सी है इरान की, इनकी तरफ से किस तरह से जो है वो बात आगे बढ़ती है. अचा नीलू एक बड़ी गौर करने वाली बात यह भी है कि अभी जैसा हमने बताया कि चार तरफ से इसराइल घरा हुआ है और यह चारो तो लड़ी रहे है इसके अलावा एक बहुत चौकाने वाली ख़बर आई है और वह ख़बर यह है कि जो नॉर्थ कोरिया के तानाश इसे सूत्रों के वाले से कहा जा रहा है कि यह जो हतियारों की खेफ है यह रहश्या पहुचाई गई नॉर्थ कोरिया जो है इसे रूस पहुचा रहा है और इसका इस्तमाल ना सिर्फ युक्रेन के खिलाफ हो रहा है बल्कि इसका इस्तमाल जो है वो अब इसरेल के जिसमें दिखाया जा रहा है कि Kim Jongg जो है वो system को देख रहा है कि किस तरह से multiple rockets जो है वो fire किये जा रहे है उसी तरह से suicide drone आजकल देखिए कि suicide drone जो है बहुत जादा इनका इस्तमार हो रहा है इस युद्ध में खासों में Middle East के जो हालात इस वक्त उसमें डून की भूमी का महुत जादा है अचा ये भी है कि हतियार भी हमने रेखा है नहीं नहीं तरीके से अलग अलग जगों से हतियार अलग अलग समय पर कभी अभी एक बताया जा रहा है कि अमेरिका ने शायद इसरेल को एक कह सकते हैं प्लेन दि इसकी होड भी यहां पर देखने को मिली है और एक से बढ़ कर यहां पर डिस्ले किये गए एक तरह से कहले हैं जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो F-35I प्लेन है यह अमेरिका की तरफ से जो है इसरेल को यह फाइटर प्लेन्स दिये गये हैं और जो अभी हजबुल्ला पर अ आप तरह से एक जिक्षा से आप बनले के दौरान एक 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 हावा में रिफ्यूलिंग की गई किया। मवे आप के जिताया देख के आप एक नियुग्त कर देंड़ घ्रूलिय जो गया अधर थाउन आफ एक तरह उनिट जिसका प्र एक मैसेज था जो की इसरेल ने प्लें आप एक पर इस्रेल पर करें और बदले में आप बच जाएंगे तो अगर तो यह एक मैंटल गेम भी पूरे इलाके में चल रहा है कि कौन किसके पास कितने ज्यादा हतियार है कौन कितना एड़ान्स है तो यह एक मैसेस था एक वीडियो था जो इस्रेल की तरफ से रिलीज कि बड़ी संक्या में यह जो है नॉर्थ-कोरिया, रूस, इरान जो है वो हमास को प्रवाइड कर रहा है तो यह एक जो है इस्राइल के लिए पुरे एक पूरे इलाके में अवर अल्ग का सबब बने हुए है और दूसरी एक बड़ी चीज यह है कि यह कहा जा रहा है कि एरान अपनी प्रोक्सी जितनी है हुटी, हमास, हिजबुला इनको फ्रीहंट दे दिया है अच्छा यह एक खबर आई है कि पिछले कुछ समय से यह था कि एसा कहा जा रहा था कि थोड़ा सा आप समय ले और उसके बाद फिर हमला हो इसरेल पे लेकिन अब ऐसा बताया जा रहा है कि फुआज शुक्र की जो हत्या हुई उसके बाद से बड़ा जबतस्त गुसा था नुसर अल्ला और हिजबुला के लड़ाके थे उनमें तो अब जो है इरान की तरफ से इनने फ्रीहंट दे दिया गया है कि आप जैसा चाहें वैसा इसरेल पे हमला कर सकते हैं उसी का नती कि जो इस्तिती बनी हुए वो किस तरफ आगे बढ़ती है किस तरह से किसको कितना नुकसान पहुचता है क्या इसमें कभी शान्ती होगी या फिर बार पलटवार और वहां के लोगों का नुकसान होता रहेगा इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी आप बने रह कर्वार साथ.